Hello everyone, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ MS Excel के एक इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट के बारे में, जिसको आप HLOOKUP के नाम से जानते हैं। तो ये HLOOKUP function किस लिए यूज होता है, सबसे पहले ये जानते हैं। तो इससे पहले भी मैंने एक वीडियो बनाई हुई है जिसको हम Vlookup function बोलते हैं। तो VLOOKUP function and HLOOKUP function same he purpose के लिए यूज होते हैं। किसी वैल्यू को डेटा चार्ट के अंदर या फिर वैल्यू को किसी डेटा के अंदर फाइंड करने के लिए हम क्या करते हैं, HLOOKUP function का यूज करते हैं। तो बेसिकली हम करते क्या हैं इसमें, सबसे पहले ये जानते हैं कि HLOOKUP function किस लिए यूज होता है। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि HLOOKUP function says क्या कहता है कि HLOOKUP लगाएंगे और वहां पर हमें बेसिकली चार चीजों की जरूरत पड़ेगी। What you want to look up, यानी हमें किस वैल्यू को फाइंड करना है, हमें उसको सेलेक्ट करना है जिसको हमें फाइंड करना है। Second one is where you want to look up for, यानी आप उसको कहाँ देखना चाहते हैं। जैसे कि हमें डेटा क्या करना है, इस टेबल के अंदर फिल्टर करना है, तो हम क्या करेंगे, इस पूरी टेबल को सेलेक्ट कर लेंगे। Third one is the row horizontal number in the range containing the value to return, यानी हमें क्या करना है, हॉरिजॉन्टल लाइन या फिर रो को क्या करना है, सेलेक्ट करना है जिस रो के अंदर हमें डेटा को फाइंड करना है। तो मेन चीज क्या है, यहाँ पर हमें रोज लेनी है और जो Vlookup function है उसमें हम क्या करते थे, यहाँ पर कॉलम लेते थे और वर्टिकल लाइन को सेलेक्ट करते थे। तो बेसिक डिफरेंस यही है यहाँ पर Vlookup और HLOOKUP function के बीच में। अब नेक्स्ट है फोर्थ वन क्या लेंगे, रिटर्न एन अप्रोक्सीमेट और एग्जैक्ट मैच। तो अप्रोक्सीमेशन के लिए हम क्या लेंगे, वन लेंगे, एंड एग्जैक्ट वैल्यू को फाइंड करने के लिए हम जीरो का यूज करेंगे। तो अब हम अपनी शीट को ओपन करते हैं एंड HLOOKUP को लगाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप मेरी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि मैंने एक फॉर्मेट ऑलरेडी बनाया हुआ है जिसमें मुझे क्या है, कुछ स्टूडेंट दिए हुए हैं जिनके नाम ये हैं। इन स्टूडेंट का क्या करना है, मुझे यहाँ पर रिकॉर्ड फिल करना है, इनके मार्क्स फिल करने हैं, फिजिक्स के, केमिस्ट्री के, मैथ्स के, Hindi के एंड इंग्लिश के। उसके बाद हमें क्या करना है, इस टेबल में से स्टूडेंट के फिजिक्स के, केमिस्ट्री के और मैथ्स के मार्क्स को हमें क्या करना है, फिल्टर करना है by using the HLOOKUP function. तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पर डेटा को एंटर करना स्टार्ट करते हैं कि किस स्टूडेंट के कितने कितने मार्क्स आए हैं। तो सबसे पहले मैं लिखता हूँ कि जो नमन है उसके फिजिक्स में 92 मार्क्स है एंड केमिस्ट्री में 94 मार्क्स हैं, मैथ्स में 92 मार्क्स हैं एंड Hindi में 82 मार्क्स हैं एंड इंग्लिश में 74 मार्क्स हैं। इसी तरीके से हम राजू के मार्क्स की एंट्री करेंगे। हमने यहाँ पर लिख दिया फिजिक्स में 84, केमिस्ट्री में 94, मैथ्स में 90, इंग्लिश में 88 एंड इंग्लिश में 80। नेक्स्ट है अभिजीत। अभिजीत की एंट्री करेंगे, फिजिक्स में 74, केमिस्ट्री में 92, देन मैथ्स में 90, Hindi में 84, देन इंग्लिश में 85। अब नेहा के मार्क्स को एंटर करते हैं। मान लीजिए नेहा के फिजिक्स में 84 मार्क्स हैं एंड देन केमिस्ट्री में 90 मार्क्स हैं, मैथ्स में 85 मार्क्स हैं, Hindi में 82 मार्क्स हैं एंड देन इंग्लिश में 74 मार्क्स हैं। अब हम सुजाता के मार्क्स को एंटर करते हैं। तो मान लीजिए जो फिजिक्स है उसमें 74 मार्क्स हैं, केमिस्ट्री में 75 मार्क्स हैं एंड मैथ्स में 82 मार्क्स हैं, Hindi में 69 मार्क्स हैं एंड इंग्लिश में 79 मार्क्स हैं। तो अभी हमने क्या किया, इस डेटा को एंटर कर दिया। अब इनको क्या करेंगे, हम थोड़ा सेंटर में कर लेंगे अलाइनमेंट से। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर HLOOKUP फंक्शन का यूज करना है। तो जैसा कि आपको नाम से ही क्लियर है कि HLOOKUP फंक्शन, तो ये क्या करेगा, इन हॉरिजॉन्टल वैल्यूज के लिए ये क्या करेगा, फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स के मार्क्स को फाइंड करेगा। तो सबसे पहले यहाँ पर है स्टूडेंट नेम, हम किसी एक नेम को सेलेक्ट करते हैं जिसके लिए हमें फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स के मार्क्स को फाइंड करना है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, मान लीजिए हमने क्या किया, नमन का नेम सेलेक्ट किया कि हमें नमन के फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स के मार्क्स को फाइंड करना है। देन नेक्स्ट सेल में हम क्या करेंगे, इक्वल लिखेंगे एंड HLOOKUP लिखेंगे, देन ब्रैकेट स्टार्ट। अब हमें किसको फाइंड करना है, मैंने क्या बताया था आपको, फोर वैल्यूज चाहिए। First one is what you want to look up, हमें क्या फाइंड करना है, नमन के फिजिक्स के मार्क्स सेलेक्ट करने। तो हमने नमन को क्या किया, सेलेक्ट कर लिया, comma, then where you want to look up, यानी हमें इस टेबल के अंदर फाइंड करना है, तो कोमा लगाकर हम इसको टेबल को सेलेक्ट कर लेंगे, कोमा। नेक्स्ट थर्ड वन पे हमें क्या फाइंड करना था, आप यहाँ देख सकते हैं रो इंडेक्स नंबर, यानी नमन के फिजिक्स के मार्क्स कहाँ पर हैं, यहाँ पर हैं। तो यहाँ से अगर आप स्टार्टिंग से जहाँ से हमारी टेबल हमने सेलेक्ट की है यहाँ से स्टार्ट हो रही है, तो ये first row and second row, तो सेकंड रो में फिजिक्स के मार्क्स हैं, देन आप यहाँ पर क्या करेंगे, सेकंड लिख देंगे, देन कोमा। अब हमें कौन सी वैल्यू चाहिए, एग्जैक्ट मैच चाहिए या अप्रोक्सीमेट, तो हमें क्या चाहिए, एग्जैक्ट चाहिए, तो हम क्या करेंगे, फॉल्स को सेलेक्ट कर देंगे या फिर आप जीरो भी लिख सकते हैं, एंड देन ब्रैकेट क्लोज। अब आप क्या करेंगे, एंटर करेंगे। देन एंटर करने के बाद आप देख सकते हैं कि जो फिजिक्स के मार्क्स हैं वो हमारे यहाँ पर आ गए हैं। देन हमें क्या करना है, केमिस्ट्री के लिए HLOOKUP फंक्शन लगाना है, इक्वल HLOOKUP bracket start, then किसके लिए फाइंड करनी है वैल्यू, नमन के लिए, इसको सेलेक्ट करेंगे, कॉमा कहाँ फाइंड करनी है, इस टेबल के अंदर, इसको सेलेक्ट करेंगे, कॉमा। अब आप देखेंगे कि केमिस्ट्री, तो केमिस्ट्री के नंबर इस टेबल में कहाँ पर है, first row, second row and third row. तो आप क्या करेंगे, यहाँ पर थ्री लिख देंगे, कॉमा। हमें क्या करनी है, एग्जैक्ट मैच फाइंड करना है, तो आप फॉल्स लिख देंगे या फिर जीरो लिख के ब्रैकेट क्लोज करेंगे, then click on the okay button. अब ओके करने के बाद आप यहाँ देख सकते हैं कि नमन के केमिस्ट्री के मार्क्स भी आ गए हैं। अगेन HLOOKUP से हम क्या करेंगे, मैथ्स के मार्क्स को फाइंड करेंगे, equal HLOOKUP bracket start, इसके लिए फाइंड करना है नमन, कॉमा कहाँ फाइंड करना है, इन दिस टेबल, कॉमा। अब हमारे मैथ के मार्क्स कहाँ पर हैं, first row, second row, third row and fourth row. तो हम यहाँ क्या करेंगे, फोर टाइप कर देंगे, comma zero and bracket close and then click on the enter button. अब आप देख सकते हैं कि जो नमन के जो मैथ के मार्क्स हैं वो भी आ गए हैं। अब हम इनको क्या करेंगे, होम पर जाकर थोड़ा सेंट्री, सेंटर अलाइन कर देंगे। अब आप देख सकते हैं कि HLOOKUP फंक्शन इस तरीके से हॉरिजॉन्टली काम करता है। तो हमने क्या किया, HLOOKUP फंक्शन का यूज करके हमने नमन के फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स के मार्क्स फाइंड कर लिए। तो इसी तरीके से आप हिंदी और इंग्लिश के भी मार्क्स फाइंड कर सकते हैं। अब मान लीजिए हमें क्या करना है, नमन की जगह राजू, अभिजीत, नेहा, सुजाता, इन सब के भी मार्क्स फाइंड करने हैं। तो अगर आपको इनके मार्क्स फाइंड करने हैं तो आप नेक्स्ट रो में जाकर क्या कर सकते हैं, इन वैल्यूज को फाइंड कर सकते हैं। अदरवाइज आप क्या करेंगे, इसको एक लिस्ट अगर बना दें तो आप क्या कर सकते हैं, यहीं पर आपको बार-बार फॉर्मूला लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप यहीं पर वैल्यूज को क्या कर सकते हैं, फाइंड कर सकते हैं। तो लिस्ट बनाने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर नमन को सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद में डेटा टैब में जाएंगे। डेटा टैब में जाने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिख रहा है डेटा वैलिडेशन, इस पर क्लिक करेंगे and then again data validation पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, लिस्ट क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पर लिखा है अलाउ, अलाउ में जाने के बाद यहाँ पर ड्रॉप डाउन पर क्लिक करेंगे एंड then यहाँ पर हम सेलेक्ट कर लेंगे लिस्ट। लिस्ट के बाद में देखिए डेटा बिटवीन आ रहा है, इसको ऐसे ही रहने देंगे। अब पूछ रहा है सोर्स, सोर्स पर क्लिक करेंगे। देन सोर्स पर क्लिक करने के बाद हम उस डेटा को सेलेक्ट कर देंगे जिसको हमें लिस्ट बनाना है। तो हमें क्या करना है, इन स्टूडेंट्स के नेम को लिस्ट बनाना है, तो इनको क्या करेंगे, सबको माउस की हेल्प से सेलेक्ट कर लेंगे and then click on the okay button. अब देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये एक ड्रॉप डाउन का ऑप्शन आ रहा है। अब जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं कि सभी स्टूडेंट के नेम यहाँ पर आ रहे हैं। अब मान लीजिए मुझे राजू के मार्क्स को फाइंड करना है, तो जैसे ही आप राजू पर क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं कि राजू के फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स के मार्क्स ऑटोमेटिकली आ गए। देन अगेन आपको अभिजीत के मार्क्स फाइंड करने हैं तो अभिजीत पर क्या करेंगे, क्लिक कर देंगे। अब अभिजीत पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं कि अभिजीत के मार्क्स आ गए। अब मान लीजिए आपको सुजाता के मार्क्स फाइंड करने हैं, देन सुजाता पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर सुजाता के मार्क्स आ गए हैं। तो इस तरीके से आप ऑटोमेटिकली फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स के मार्क्स लिस्ट फंक्शन से फाइंड कर सकते हैं अगर एक बार आपने HLOOKUP फंक्शन लगा रखा है। और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो आप हमारे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा एंड इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। Thank you everyone.